Hello guys, welcome to our channel depth study. आज के क्लास में हम आपको बताएंगे पूर्ण आंतरिक परावर्तन के बारे में। ये Physics का टॉपिक है 12th का। क्या लिखा हुआ है कि आई का मान जैसे ही क्रांतिक कोण से थोड़ा और बढ़ाते हैं, संपूर्ण प्रकाश उसी माध्यम में वापस लौट आता है जिस माध्यम से वह जा रहा था। इस घटना को पूर्ण आंतरिक परावर्तन कहते हैं। याद भी आपको करवा देते हैं, जैसे कि आपने नियम पढ़ा होगा अपवर्तन का नियम, ठीक है। दो नियम होते हैं, एक अपवर्तन का होता है, एक परावर्तन का होता है। तो यहाँ पर जो पूर्ण आंतरिक परावर्तन है वो थोड़ा सा रिलेटेड है अपवर्तन के नियम से। वहाँ पर आपने पढ़ा होगा आई और आर, क्या आई और क्या होता है बताते हैं। अपवर्तन का नियम क्या होता है, कुछ इस तरीके से होता है, जो प्रकाश आप एक माध्यम से आता है, जब वो दूसरे माध्यम में जैसे जाता है वो थोड़ा सा मुड़ जाता है। यही तो आपने पढ़ा है अपवर्तन का नियम में। और क्या होता है, यहाँ पर जो एंगल बनता है वो आई होता है, यहाँ पर जो एंगल बनता है वो आर होता है। इसका नाम क्या होता है, आई को बोलते हैं आपतन कोण, क्या बोलते हैं आपतन कोण, और आर को हम बोलते हैं अपवर्तन कोण, ठीक है। तो ये बातें आपने पढ़ी होंगी। यहाँ पे आई का मान आया था तो हमने इसीलिए आपको इसके बारे में बता दिया। आई का मतलब है अपवर्त आपतन कोण, ठीक है। तो क्या कहा गया कि अगर हम आपतन कोण को बढ़ाते हैं, वो जैसे ही क्रांतिक कोण से थोड़ा और बढ़ जाता है। अब वर्ड आया है क्रांतिक कोण, तो क्रांतिक कोण के बारे में भी हम आपको बता चुके हैं इससे पहले क्लास में, तो अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी है तो देख लीजिए जाके। प्लेलिस्ट इसकी अलग से बनी हुई है 12th Physics के नाम से, आप वहाँ पर जाकर देख सकते हैं। तो क्रांतिक कोण से जैसे ही आई यानी कि आपतन कोण का मान हम और बढ़ा देते हैं तो क्या होता है, संपूर्ण प्रकाश, जैसे कि ऐसे आया प्रकाश और ऐसे करके मुड़ गया, तो इस घटना को हम क्या कहते हैं, जिस जिस माध्यम से आता है उसी माध्यम में वो वापस लौट भी जाता है। तो इसी घटना को हम कहते हैं पूर्ण आंतरिक परावर्तन। पूर्ण का मतलब ही होता है पूरा, यानी कि जब पूरा परावर्तन हो जाता है तो उसी को हम क्या कहेंगे, पूर्ण आंतरिक परावर्तन। फॉर एग्जाम्पल के लिए यहाँ पर हमने लिख दिया है जैसे कि कांच में पड़ी दरार का चमकना। कांच आपने देखा होगा, मान लिया आप शीशा ले सकते हैं, मिरर, और उसमें अगर दरार है तो अगर उसके ऊपर सनलाइट आप डालते हैं तो वो चमक, मतलब जैसे ही प्रकाश आता है वैसे ही उसी माध्यम में वापस लौट भी चला जाता है। तो वो वहाँ पर कौन सी घटना हो रही है, पूर्ण आंतरिक परावर्तन की। उसके बाद सेकेंड एग्जाम्पल है पेपर वेट में वायु के बुलबुले का चमकना, और थर्ड है रेगिस्तान में मरीचिका आदि। मरीचिका क्या है, भ्रम होता है, जैसे कि वहाँ पे जो भी जीव जंतु होते हैं तो रेगिस्तान में सभी को पता होता है कि पानी की बहुत कमी होती है, तो मरीचिका का मतलब है भ्रम होता है पानी का। तो समझ में आपको आ गया होगा। तो इस क्लास में हम इतने ही रखेंगे, अगले नेक्स्ट क्लास में मिलेंगे, उसमें हम आपको बताएंगे पूर्ण आंतरिक परावर्तन की शर्तें। ये एग्जाम में दो नंबर में या एक नंबर में पूछ लिया जाता है, तो इसीलिए इस वीडियो को बनाया है हमने, क्योंकि शर्तें बताएंगे तो शर्तों को बताने से पहले आपको ये पता होना चाहिए कि पूर्ण आंतरिक परावर्तन क्या होता है, तो इसलिए हमने इस वीडियो को बना दिया है। अगले क्लास में शर्तों के साथ मिलेंगे जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में ये आ जाती हैं। तो इस क्लास में इतने रखते हैं, अगले क्लास में मिलते हैं अगले नेक्स्ट टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय।